तो हेलो दोस्तों, तो अगर आपके पास Asus का Zenfone Max Pro M1 M2 smartphone है तो अगर आप उसमें कोई भी Custom recovery फ्लैश करना चाहते हैं जिसके थ्रू आप जो है Custom rom फ्लैश कर पाएँ, तो यार इस video में हम जो है Asus Zenfone max pro M1 में Orange Fox Recovery को इंस्टॉल करेंगे। तो यार पूरी प्रोसेस होगी इस video में। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Pankaj, आप देख रहे हैं YouTube channel tech and tricks. तो चलिए आज video को स्टार्ट कर लेते हैं।
तो भैया Asus Zenfone max pro M1 में Orange Fox Recovery को इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले आपको जो है अपने स्मार्टफोन को यूएसबी के थ्रू कंप्यूटर से कनेक्ट कर लेना है। तो यार उसके बाद आपको पड़ेगी कुछ ज़रूरत कुछ फाइल्स की, तो जिनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उन्हें वहाँ से डाउनलोड कर लेना। तो यार उसके बाद जो है एडीबी ड्राइवर की जो फाइल होगी आपको उसको एक्सट्रैक्ट कर लेना है और एक्सट्रैक्ट करने के बाद जो फोल्डर बनेगा उसे ओपन कर देना है। तो एडीबी ड्राइवर इंस्टॉलर होगा तो आपको इसे ओपन करना है और इसके बाद यहाँ पर आपको अभी कुछ शो नहीं होगा। तो इसके बाद आ जाना है अपने फ़ोन पर। तो फ़ोन पे जैसे आएंगे तो अभी आपको यहाँ पर कुछ शो नहीं होगा। इसके लिए आपको यहाँ सेटिंग में चले जाना है और सेटिंग में जाने के बाद अबाउट फ़ोन में जाने के बाद यहाँ पर कोई डेवलपर ऑप्शन होगा। तो यहाँ जाने के बाद आप जो है यूएसबी डिबगिंग का एक ऑप्शन आपको मिलेगा, तो आपको इसको इनेबल कर देना है। तो जैसे आप इसे इनेबल करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर को आपको एक डिवाइस शो हो चुका है। तो यहाँ पर कोई डिवाइस शो हो चुका है, तो यहाँ पर को आपको उसको इंस्टॉल कर देना है। और यह इंस्टॉल कंप्लीट होने के बाद आ जाना है बैक और के बाद जो यहाँ पर प्लेटफॉर्म टूल की फाइल है तो इसे एक्सट्रैक्ट कर लेना है। तो ये ऑलरेडी एक्सट्रैक्ट बोल रहा है, तो यहाँ पर कोई दोबारा से इसे एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। तो इसके बाद यहाँ पर जो Orange Fox Recovery की जो फाइल है इसे भी यहाँ पर को एक्सट्रैक्ट कर लेना है। तो यार एक्सट्रैक्ट यहाँ पर को कंप्लीट होने के बाद आपको यहाँ पर कोई कोई फोल्डर मिल जाएगा, तो इसे ओपन कर देना है। तो इसके अंदर आपको एक रिकवरी की फ़ाइल मिलेगी, तो इसे यहाँ पर सिंपली कॉपी कर लेना है और कॉपी करने के बाद आ जाना है बैक और प्लेटफॉर्म टूल के अंदर जाके यहाँ पर बहुत सी फाइलें दिखेंगी, तो इसे यहाँ पर को पेस्ट कर देना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर को हमारा जो है सक्सेसफुली यहाँ पर को पेस्ट हो चुका है। तो पेस्ट यहाँ पर कंप्लीट करने के बाद साइड बाय साइड आपको यहाँ पर को स्मार्टफोन को भी दिखाते हैं। तो यार इसके बाद यहाँ पर आ जाना है आपको बैक और यहाँ पर अपने कंप्यूटर में जो है शिफ्ट प्लस राइट की यहाँ पर को प्रेस कर देनी है और उसके बाद यहाँ पर को ओपन कमांड विंडो का एक ऑप्शन मिलेगा, तो इसे क्लिक कर देना है। तो जिसके बाद आपके सामने जो है कमांड विंडो ओपन हो जाएगी। तो यार यहाँ पर को हम थोड़ी कमांड विंडो को थोड़ा साइड कर लेते हैं और राइट साइड में आपको स्मार्टफोन को भी दिखा लेते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर को राइट साइड में स्मार्टफोन और लेफ्ट साइड में आपको कमांड विंडो दिख रही होगी। तो अपनी कमांड यहाँ पर को डाल देते हैं जो कि है एडीबी डिवाइसेस। तो जैसे हम एडीबी डिवाइसेस डालते हैं तो यहाँ पर को आपको डिवाइस शो हो जाएगी, क्योंकि मैंने यहाँ पर को पहले से ऑथोराइज्ड करा के रखा है। तो अगर आपने ऑथोराइज नहीं कर रखा है तो यहाँ पर को आपके सामने एक प्रॉम्प्ट आएगा। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का यहाँ पर को आपको प्रॉम्प्ट देखने को मिलेगा। तो इसे आपने जो है सेलेक्ट करके यहाँ पर को ऑलवेज सेट कर देना है। तो इसके बाद आपका भी यहाँ को डिवाइस शो हो जाएगा। तो यहाँ पर को एक बार फिर से एडीबी डिवाइसेस कमांड डाल के देख लेते हैं। तो यहाँ पर को आप देख सकते हैं डिवाइस आपको शो हो रहा है।
तो अब हम यहाँ पर को अपनी नेक्स्ट कमांड डाल देते हैं जो कि होगी A D B reboot boot loader. तो इसके बाद जो है आपका जो स्मार्टफोन है वो Asus Zenfone Max Pro M1 वो बूट लोडर इंटरफेस में चला जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर को आपका जो स्मार्टफोन है वो यहाँ पर को बूट लोडर इंटरफेस में जा चुका है और यहाँ पर को फास्ट बूट मोड आपको देखने को मिल रहा है। तो इसके बाद यहाँ पर को आ जाना है बैक और इसके बाद हम नेक्स्ट कमांड डालेंगे यहाँ पर को जो कि होगी फास्ट बूट, जिससे हमें पता चलेगा कि हमारा डिवाइस प्रॉपरली कनेक्टेड है या नहीं। तो यहाँ पर कुछ नंबर और फास्ट बूट लिखा गया, इसका मतलब हमारा डिवाइस सक्सेसफुली कनेक्टेड है। तो इसके बाद हम अब यहाँ पर को नेक्स्ट कमांड डालते हैं जो कि होगी fast boot flash recovery recovery dot I M G. तो ये कमांड टाइप करते ही यहाँ पर को जो है आप ये ज़रूर से देखें कि स्पेलिंग यहाँ पर कोई मिस्टेक ना हो। तो ये कमांड यहाँ को टाइप करने के बाद एंटर प्रेस कर देना है। तो इसके बाद जो है आप देख सकते हैं यहाँ पर को फिनिश बता रहा है, तो हमारा यहाँ पर को फ्लैश कंप्लीट हो चुका है। तो अब हमें जो है मैनुअली ही इसे रिकवरी में बूट कराना होगा। तो इसके लिए आपको कमांड टाइप करनी है फास्ट बूट रिबूट। तो अभी बस कमांड टाइप करनी है और इसके बाद स्मार्टफोन में आना है और इसका वॉल्यूम डाउन बटन पे हाथ रखना है। तो एक हाथ आपका होगा यहाँ को वॉल्यूम डाउन बटन पे और एक होगा एंटर पे। तो जैसे ही आप एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ को वॉल्यूम डाउन बटन को तब तक प्रेस करके रखना है जब तक आपके सामने यहाँ को Orange Fox Recovery की स्प्लैश स्क्रीन नज़र ना आ जाए। तो अभी भी यहाँ को आ, कोई स्क्रीन आपको शो नहीं हो रही है, तो अभी भी इसको प्रेस करके रखना है। तो कुछ देर बाद आपको कुछ ऐसा लोगो देखने को मिलेगा और अब देख सकते हैं आपको आपको स्प्लैश स्क्रीन नज़र आ चुकी है। तो इसके बाद अब आप वॉल्यूम डाउन बटन को छोड़ सकते हैं। अब हमारे फ़ोन पे यहाँ पर Orange Fox Recovery तो आ चुकी है, बट ये टेम्परेरी है, परमानेंट नहीं है। तो इसे परमानेंट यहाँ को इंस्टॉल करने के लिए चले जाते हैं हम रिकवरी में। तो रिकवरी में जाने के बाद आपका जो स्मार्टफोन है वो यहाँ पर कंप्यूटर से माउंट हो जाता है, तो जिसके थ्रू आप कोई भी फाइल कॉपी कर सकते हैं। तो इसके लिए हम यहाँ पर चले जाते हैं अपने कंप्यूटर पर और यहाँ पर चले जाते हैं फोल्डर पे और जो हमारी Orange Fox की जो जिप फाइल थी इसे हम यहाँ पर को कॉपी कर लेते हैं। तो कॉपी करने के बाद अब चले जाते हैं हम अपने स्मार्टफोन के आपको इंटरनल स्टोरेज पे और यहाँ पर जाने के बाद इसे जो है पेस्ट कर देते हैं। तो कुछ देर बाद यहाँ पर को आपका जब पेस्ट कंप्लीट हो जाए तो यार यहाँ पर को आपको आ जाना है बैक, और बैक आने के बाद आपको चल जाना है फिर से फ़ोन पर। तो फ़ोन पर आने के बाद अभी ये रिफ़्रेश नहीं हुआ है, तो यहाँ से हम जो है फ़ोन के इंटरनल स्टोरेज को सेलेक्ट कर लेते हैं और आप देख सकते हैं आपको Orange Fox की फ़ाइल होगी, तो आपको इसे इंस्टॉल कर देना है। और इस तरीके से जो है कुछ देर बाद आपकी Orange Fox Recovery की जो फाइल है वो आपके फ़ोन में इंस्टॉल हो जाए। जो हमारे डिवाइस ऑटो बूट हो जाएगा Orange Fox Recovery में। तो यहाँ आपको बूट लोडर का पॉपअप आया कि बूट लोडर अनलॉक है। और एक और बात की यहाँ पर को अगर बूट लोडर अनलॉक नहीं है तो सबसे पहले आपको जो है बूट लोडर अनलॉक करना पड़ेगा। तो इस पर मैंने वीडियो बनाई है, आप जाके उसे देख सकते हैं। तो इसके बाद आपका फ़ोन यहाँ पर को Orange Fox Recovery में यहाँ पर को बूट हो चुका है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर को Orange Fox Recovery का लोगो आ चुका है। तो इस तरीके से आपका फ़ोन यहाँ पर कुछ देर बाद बूट हो जाएगा। तो उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका अनमॉडिफाई है, तो आप अगर मॉडिफाई करना चाहते हैं तो यहाँ से इसे स्वाइप करके अलाउ कर सकते हैं। तो देख सकते हैं आप यहाँ पर को आपका जो फ़ोन है वो अब Orange Fox Recovery में बूट हो चुका है। तो इस तरीके से यहाँ पर को जो है रिबूट टू सिस्टम आप अगर करते हैं तो उसके बाद अपने आप सिस्टम को यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से जो है आप इसमें आप कोई भी Custom rom को भी फ्लैश करके एंजॉय कर सकते हैं।
तो भैया इस तरीके से जो है आप Asus Zenfone max pro M1 में जो है Orange Fox Recovery को इंस्टॉल कर सकते हैं और इसकी मदद से आगे जो है अपने डिवाइस में कोई भी Custom rom फ्लैश कर सकते हैं। सो आई होप यार आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना, शेयर कर देना, चैनल पर आए गए हो तो यार सब्सक्राइब करके बेल आइकन के नोटिफिकेशन को भी ऑल पे सेट कर देना।